शहीद दिवस भारत में 23 मार्च को मनाया जाता है। 23 मार्च 1931 की मध्य रात्रि को अंग्रेजी हुकूमत ने भारत के तीन सपूतों भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी पर लटका दिया था। शहीद दिवस के रूप में जाना जाने वाला यह दिन यूँ तो भारतीय इतिहास के लिए काला दिन माना जाता है, पर स्वतंत्रता की लड़ाई में खुद को देश की वेदी पर चढ़ाने वाले तीनों शहीद नायक हमारे आदर्श हैं। इन तीनों वीरों की शहादत को श्रद्धांजलि देने के लिए ही शहीद दिवस मनाया जाता है।
भारत एक महान देश है। यहाँ का इतिहास बेहद गौरवशाली हमेशा से रहा है। भारत देश अपने अंदर ऐसी कई संस्कृतियाँ समेटे हुए है, जिसने इसे विश्व की सबसे समृद्ध संस्कृति वाला देश बनाया है। ये देश उन वीरों की कर्म भूमि भी रहा है, जिन्होंने अपने प्राणों की परवाह किए बिना इस देश के लिए कार्य किए हैं और उन्हें आज़ादी दिलाने में अहम योगदान दिया है। अपने वतन के लिए प्राणों की बलि देने से भी हमारे वीर कभी पीछे नहीं हटे हैं। देश को स्वतंत्र कराने के लिए देश के वीरों ने अपनी जान तक की आहुति दे दी है। आज़ादी के बाद भी हमारे वीर सैनिकों ने सीमाओं पर हमारी हिफाजत के लिए अपने प्राणों को दांव पर लगाया है। अदालती आदेश के मुताबिक भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को 24 मार्च 1931 को फांसी लगाई जानी थी, सुबह करीब 8 बजे, लेकिन 23 मार्च 1931 को ही इन तीनों को देर शाम करीब 7 बजे फांसी दे दी गई और इनके शव को रिश्तेदारों को न देकर रातों रात ले जाकर सतलुज नदी के किनारे जला भी दिया गया था। अंग्रेजी हुकूमत ने भगत सिंह और अन्य क्रांतिकारियों की बढ़ती लोकप्रियता और 24 मार्च को होने वाले विद्रोह की वजह से 23 मार्च को ही भगत सिंह और अन्य क्रांतिकारियों को फांसी दे दी गई थी। दरअसल ये पूरी घटना भारतीय क्रांतिकारियों की अंग्रेजी हुकूमत को हिला देने वाली घटना की वजह से हुई। 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस के दिन चंद्रशेखर आज़ाद के नेतृत्व में पब्लिक सेफ्टी और ट्रेड डिस्ट्रीब्यूट बिल के विरोध में सेंट्रल असेंबली में बम फेंका गया। जैसे ही बिल संबंधी घोषणा की गई, तभी भगत सिंह ने बम फेंका। इसके पश्चात क्रांतिकारियों को गिरफ्तार करने का दौर चला। भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त को आजीवन कारावास मिली। भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु का बलिदान जिसे हम कभी नहीं भूल सकते। उन्होंने हमारे देश को स्वतंत्रता दिलाने के लिए अनेक संघर्ष किए और देश की खातिर हंसते हंसते फांसी के फंदे पर झूल गए। 23 मार्च 1931 को भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी की सजा सुनाई गई। इसी दिन को हम सब शहीद दिवस के रूप में वर्षों से मनाते आ रहे हैं। वैसे तो शहीद दिवस कई दिनों में मनाया जाता है, परंतु लोगों के बीच में सबसे ज़्यादा लोकप्रिय तिथि जो मानी जाती है वो है 23 मार्च 1931। इस दिन शहीद दिवस मनाया जाता है। शहीद दिवस हमें हमारे वीरों की शहादत को स्मरण कराता है। ग्रैंड एशियन न्यूज़ के लिए Saheen Khan की रिपोर्ट।